गुड मॉर्निंग, यह है intraday idea morning update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से sgx nifty ट्रेड कर रहा पॉजिटिव एक सौ पंद्रह पॉइंट सत्रह हजार आठ सौ उनहत्तर के लेवल पे, तो अपना इंडियन मार्केट भी कल की तरह गैप अप ओपन हो सकता है। तो पहले पांच मिनट्स आप वेट करें, उसके बाद ट्रेंड के हिसाब से प्लान करें। टुडे क्लोजिंग के हिसाब से मेजर ग्लोबल मार्केट ट्रेड कर रहे ग्रीन पॉजिटिव, नैस्डैक क्लोज हुआ पॉजिटिव एक सौ नब्बे पॉइंट ग्यारह हजार पाँच सौ चौरासी के लेवल पे और डोव जोन्स भी one point zero nine percent के बढ़त के साथ क्लोज हुआ चौंतीस हजार छियासी के लेवल पे। आज पेश होगा इंडियन बजट, जिसके वजह से मार्केट में आज वोलेटिलिटी हाई रहेगी और जिस हिसाब से बजट रिलीज होगा उस हिसाब से स्टॉक्स एंड इंडेक्स में मूवमेंट आ सकता है, तो आप लोग उस हिसाब से प्लानिंग करें। यस्टरडे को nifty गैप अप ओपनिंग के बाद हिट किया 17,735 का लेवल और यहां से स्लिप हुआ करीब 200 पॉइंट्स, फिर थोड़ी रिकवरी के बाद 0.07% की थोड़ी रिकवरी के बाद पॉजिटिव 13 पॉइंट्स के साथ क्लोज हुआ 17,662 के लेवल पे। अब है nifty कॉन्ट्रैक्ट की सेकंड फरवरी वीकली एक्सपायरी। nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट सेकंड फरवरी वीकली एक्सपायरी के हिसाब से कॉल साइड 18,000 एंड 17,900 कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड 17,500 एंड 17,600 पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। तो इस डेटा के हिसाब से nifty का रेंज अब है immediate support level 17,500 and immediate resistance level 17,800 तक। Yesterday bank nifty gap up opening के बाद शुरुआती ट्रेड में हिट किया अपर 40,811 का लेवल, लेकिन ये इस लेवल 400 पॉइंट की बड़ी गिरावट दिखाया और थोड़ी रिकवरी के लिया और पॉजिटिव 0.66% की बड़ी गिरावट के बाद पॉजिटिव दो सौ सड़सठ पॉइंट्स के साथ क्लोज हुआ 40,655 के लेवल पे। अब है bank nifty कॉन्ट्रैक्ट की सेकंड फरवरी वीकली एक्सपायरी। bank nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट सेकंड फरवरी वीकली एक्सपायरी के हिसाब से कॉल साइड 40,900 एंड 41,000 कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड 40,500 एंड 40,000 पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। तो इस डेटा के हिसाब से bank nifty का रेंज अब है immediate support 40,400 and immediate resistance 40,800 तक। फ्राइडे को कैश सेगमेंट में F I I net seller थे पाँच हजार चार सौ उनतालीस crore and D I I net buyers थे चार हजार पाँच सौ छह करोड़। यस्टरडे इंडिया विक्स में 4.74% लुढ़का, अब आ गया है 16.87 पे। यस्टरडे को इन स्टॉक्स के आए नतीजे, जिसमें पहला सन फार्मा। सन फार्मा का तीसरी तिमाही का नेट प्रॉफिट पाँच परसेंट बढ़कर दो हजार एक सौ छियासठ करोड़ रुपए हो गया। दूसरा कोल इंडिया। उच्च प्राप्तियों पर कोल इंडिया का तीसरी तिमाही का नेट प्रॉफिट सत्तर परसेंट बढ़कर सात हजार पाँच।
करोड़ रुपए हो गया। Last Indian Oil. Indian Oil का नेट प्रॉफिट तीसरी तिमाही में सत्तासी परसेंट घटकर सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए रहा। आज इन दो स्टॉक्स के आ सकते हैं नतीजे। Ashok Leyland dot Britannia Industries, Hindustan Copper, Jubilant FoodWorks, Tata Chemicals and Whirlpool of India. आज Ambuja cement future option security में रहेगा बैन। intraday स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.